Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, कलर्स के इस अपकमिंग एपिसोड में हम क्या देखेंगे उसे जानने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, अगर आप चैनल पे नहीं हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। और हाँ, वीडियो अच्छी लगा करे तो प्लीज़ लाइक किया कीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर स्टार्टिंग में ही दिखाएँगे कि निवेदिता आती है मंजू जी के रूम में, वहाँ पे देखती है श्वेता और मंजू जी खेल रहे होते हैं गेम और कहती है कि वाह, आप लोग इस टाइम भी खेल रहे हो, हाँ सुबह सुबह। तो वो कहती हैं कि हाँ इस समय खेल रहे हैं, क्या करें, वो श्रद्धा जी हमारे सर पे बैठती हैं, इससे अच्छा है कि हमने सोचा हम गेम ही खेलने लगे ताकि हमें उनसे फुर्सत मिल जाएगी और हमारा दिल भी बहल जाएगा। तो श्वेता कहती आओ जी आप भी खेल लो। तो वो कहती है मंजू जी कि अब पता है ना इतनी परेशानी है तो क्या करें, हमने सोचा यही सही। तो वो कहती है ठीक है ठीक है, मैं ये सब नहीं कहने आई हूँ, मैं ये कह रही हूँ कि आप दोनों के पास में किसी के पास में एक्स्ट्रा मंगलसूत्र है? तो ये लोग कहते हैं नहीं जी, एक्स्ट्रा मंगलसूत्र तो नहीं है। तो कहती है अच्छा तो फिर जो आंटी जी आपने मेरे और रवि के लिए जो शादी के लिए मंगलसूत्र बनवाया था वो मुझे दे दीजिए। तो मंजू जी कहती वो मंगलसूत्र दे दूँ क्यों? तो श्वेता कहती शायद दिल कर रहा होगा पहनने का। तो मंजू जी कहती हाँ अच्छा मन कर रहा है तो ठीक है। कहती नहीं मेरा मन कर नहीं कर रहा है, ऐसा कोई मुझे शौक़ नहीं है, लेकिन हाँ मुझे चाहिए है। वो क्या है ना, श्रद्धा जी है ना, उन्होंने ना ब्रेकफास्ट टेबल पर आई थी, उन्हें कुछ तो दिखाई नहीं दिया, अंबिका के गले में मंगलसूत्र नहीं दिखा, तो उस पर उन्होंने कहा कि मंगलसूत्र कहाँ है? तो वो कहती तो वो अपनी पहने ना, तो कहते कि वो उसका रात में मंगलसूत्र टूट गया था, तो अब उसे चाहिए है, तो अब क्या करूँगी, कोई बखेड़ा ना ख़राब हो खड़ा हो, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों से मांग लेते हैं। तो वो कहती वो तो ठीक है, पर मैं आप वो वाला मंगलसूत्र नहीं दूंगी, वो तो मैंने रवि और आपकी शादी के लिए बनवाया, वो मंगलसूत्र अरे किसी के गले से उतार के अपने गले में पहनूंगी मंगलसूत्र, ऐसा नहीं होता है। तो श्वेता कहती है अजीब औरत हो आप भी, हाँ मैंने पहले पहली बार देखा इतना रिस्क उठा रही हो कि अपना मंगलसूत्र किसी और को दे रही हो। मंजू जी भी कहती हैं कि नहीं, अब वो भी समझाती है पर वो नहीं समझती है। तो वो कहती है कि कहीं ऐसा ना हो कि प्रॉपर्टी भी हाथ से जाए पति भी। तो वो कहती है उससे श्वेता से निवेदिता की शट अप, आंटी जी से कहना मंगलसूत्र लेके नीचे आ जाएं। तभी फिर वो आती हैं नीचे मिलती हैं, तो कहती है इतनी देर लगा दी आपने मंगलसूत्र निकालने में। कहती नहीं, कहती हाँ मुझे पता है ना आप तो सोने का मंगलसूत्र है इसलिए आप नहीं देना चाह रही थी। वो कहती नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं सोच रही थी, पर अपना मंगलसूत्र किसी को थोड़ी ना दिया जाता है, अपना मंगलसूत्र तो खुद पहना जाता है और ये तो सुहाग की निशानी होती है, तुम अपना मंगलसूत्र क्यों उसे दे रही हो, ये सही नहीं है, ये गलत है। तो निवेदिता कहती है आंटी जी प्लीज़ इस समय मुझे इसकी ज़रूरत है और मुझे प्रॉपर्टी के पेपर पे साइन करवाना है। वो बहुत रोकती हैं पर निवेदिता उसकी कोई बात नहीं सुनती और वो आके मंगलसूत्र दे देती है श्रद्धा जी को। श्रद्धा जी कहती हैं ये मंगलसूत्र, तो कहती है इस मंगलसूत्र को वो जो देविका होती है अंबिका वो पहनने लगती खुद से। तो कहती है ये क्या कर रही हो, देखो मंगलसूत्र पहली बात तो तुम्हें उतारना नहीं चाहिए था, अब तुमने उतारा है तो तुम पहनोगी तो अपने पति के हाथों से, खुद से नहीं पहनोगी। तभी रवि जा रहा था और रवि को रोक लेती हैं, कहती हैं मंगलसूत्र पहनाने के लिए।
इधर देविका समझाती है कि जाओ रवि, तुम उनको मंगलसूत्र पहना दो, नहीं पहनाओगे तो बखेड़ा खड़ा हो जाएगा, फिर प्रॉपर्टी के पेपर भी वो साइन नहीं करेंगी, वो तो अपनी जिद पे अड़ी बैठी हैं। तो रवि कहता है हाँ। तो सोचता है रवि कि चलो इस बहाने मुझे पता तो चलेगा, उसके फेस के एक्सप्रेशन देखने को मिलेंगे कि आखिर ये देविका है कि नहीं। तो कहता है ठीक है, वो राज़ी हो जाता है उसके कहने से। कहता है, लेकिन आप कह रही हैं मिस लूथरा, इसलिए मैं कर देता हूँ, वरना मुझे ये सब बिल्कुल शौक नहीं है। आप ये ऐसी कैसी बातें करती रहती हैं, किसी को मैं मंगलसूत्र पहना दूँ। लेकिन फिर भी वो तैयार हो जाता है कि चलो ठीक है, आप कह रही हैं तो मैं ऐसा कर दूँगा। तो कहती है थैंक यू रवि, तुम कितने अच्छे हो, हाँ अगर तुम ऐसा नहीं करते तो मैं प्रॉब्लम में आ जाती। फिर रवि वहाँ पे जाता है, इधर मंगलसूत्र जो है उससे लेता है अंबिका के हाथों से, और उस मंगलसूत्र को पहनाते टाइम वो फेस जो है देविका का ही देख रहा होता है कि, और वो भी एकदम से घबराई हुई सी होती है उसके हाथों से मंगलसूत्र पहनते हुए। वो तुरंत वो जैसे ही पहना रहा होता है तो उसे हाथों से लेके खुद से पहन लेती है। फिर यहाँ पे जो है भाग के आती है और एकदम से रोने लगती है, कहती मुझे क्या हो जाता है रवि के लिए, मैं क्यों नहीं खुद को संभाल पाती हूँ, ये कितना गलत है। आज रवि ने, मैं तो मैं तो चाह भी नहीं रही थी, मेरे लिए कितना इम्पोर्टेंस रखता है ये मंगलसूत्र, उसे तो पता भी नहीं है, और आज उसने मुझे मंगलसूत्र पहना दिया। वो इस चीज़ को लेके बहुत दुखी हो रही होती है कि मैं इतना प्यार करती हूँ, उसे एक पल में नहीं लगा था कि उसने मेरे साथ जो किया था, और अब देखो किस कुछ भी कर सकता है ना ये प्रॉपर्टी के लिए, उसने मुझे आज मंगलसूत्र पहना दिया। हाँ, और वो यही सब सोच उसके बहुत रो रही होती है कि रवि ने उसको मंगलसूत्र पहनाया है, क्योंकि वो रवि से भी, भी प्यार करती है, इसी वजह से वो बहुत दुखी हो रही होती है। कहती है कि रवि तुमने आज जो किया वो सही नहीं किया। फिर रो रही होती है। इधर दिखाते हैं कि यहाँ पर निवेदिता जो होती है वो उससे कहती है कि थैंक यू अंबिका, तुमने मेरी कितनी अच्छी फ्रेंड हो ना, आज तुम्हारी वजह से वो प्रॉपर्टी के जो है पेपर साइन हो जाएंगे, हाँ तुम्हारी वजह से। तो वो कहती है ठीक है प्रॉपर्टी के पेपर लाओ। इधर मोंटी वो पेपर लेके आ जाता है और फिर वो साइन के लिए जो है कहती ठीक है। तो पहले वो कहती मिस लूथरा साइन करें, मैं कर दूँगी फिर। तो वो कहती ठीक है, वो साइन कर देती है। और इधर ये लोग सोच रहे होते हैं, मोंटी भी, उसने भी समझाया होता है बहुत ज़्यादा निवेदिता को, लेकिन वो भी नहीं मानी होती है। तभी फिर ये लोग साइन करते हैं। इधर श्रद्धा जी भी कहती हैं कि देखो हमेशा साथ में रहना, हाँ अलग मत होना। और उधर जो रवि होता है ना वो अंबिका को ही देख रहा होता है। ये लोग प्रॉपर्टी पे साइन कर देते हैं। श्रद्धा जी कहती हैं अब ये प्रॉपर्टी हुई देविका की, ठीक है मैंने इस पे साइन कर दिए हैं। हाँ तभी वो प्रॉपर्टी के पेपर निवेदिता मांगती है, तो कहती है निवेदिता को क्यों, तुम्हारे थोड़ी ना है, ये तो देविका के हैं, मैं ये देविका को पेपर दूंगी। तो वो कहती हाँ हाँ ठीक है, निवेदिता कहती है। तो वो कहती है हाँ क्योंकि ये प्रॉपर्टी तो देविका की ही है ना, तो वो प्रॉपर्टी के पेपर जो है देविका को देती है। देविका कहती है कि आंटी जी जब तक आपके पास रहने की जगह नहीं है तब तक आप निवेदिता के गेस्ट हाउस में रह सकती हैं।
और जब तक मिल नहीं जाती तो निवेदिता से कहती कि ठीक है ना निवेदिता कहती हाँ हाँ ठीक है, जब आप रह सकती हैं हमारे कंपनी के गेस्ट हाउस में और हम आपके लिए एक रूम खुलवा देंगे, कोई टेंशन नहीं है। तो वो कहती है हाँ। वो प्रॉपर्टी के पेपर देख के सोचती है कि आ, मेरा सपना था कि मैं अपनी माँ का सपना पूरा करूँ और रवि ने मुझसे कहा था, रवि के धोखे की वजह से ये सब हो गया, वरना तो इधर निवेदिता कहती है कि देखो अंबिका तुम्हारी वजह से सब कुछ आज हो गया, हाँ अगर तुम नहीं ये सब करती ना तो फिर नहीं हो पाता। अंबिका कहती है हाँ तुम्हारे लिए तो कुछ भी, कहती है हाँ तो मेरी कितनी अच्छी फ्रेंड हो ना। इधर वो बैठी हुई होती, इधर ये सोच रही होती कि मैं जो जो करना था मैं वो कर चुकी हूँ, तुम जो सोच के बहुत खुश हो रही हो ना उसका तुम्हें तो अंदाज़ा भी नहीं है तुमने क्या किया, पर मुझे तो पता ही नहीं था इतनी आसानी से ये सब हो जाएगा, मैंने सोचा ही नहीं था, लेकिन ये तो बहुत ही आसानी से सारा काम हो गया। वो मन ही मन बहुत खुश हो रही होती है। इधर तब तक श्रद्धा आंटी आती हैं और अंबिका से कहती हैं कि देविका बेटा आ, तुम्हारे तुम ना बहुत अच्छी हो और हमेशा अपने पति के साथ रहना, और क्योंकि तो वो कहती है आंटी जी, देविका भी कह देती है कि आपको जब तक नहीं मिल रहा है आप हमेशा रह सकती हैं, आपको कोई टेंशन नहीं, निवेदिता आपकी हमेशा हेल्प करेगी। निवेदिता सोचती है मैं कहती क्या हूँ, लेकिन इसका अपोजिट बोल देती है, लेकिन तब भी वो हाँ करती है। तो रवि से कहती है मैंने इसकी आंखों में प्यार देखा है, तुमसे बहुत प्यार करती है बेटा, और तुम दोनों एक दूसरे के लिए बने हो, तुम्हारे ऊपर ईश्वर का हाथ है, इसलिए तुम लोग हमेशा साथ में रहना, ठीक है। तो रवि सोचता है हाँ। तो इधर ये दोनों हाथ में हाथ, इधर निवेदिता को देख के गुस्सा आता है। जैसे ही वो आंटी जी जाती है तुरंत कहती है कि वो चली गई हैं, अब हटा लो हाथ। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर चैनल पे नए हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड जल्दी से कर दीजिए। और अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।